C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तु थे भारत की नदियां श्रिंखला के अंतरगत कारिक्रम यमुना भाग दो पिछली बार हमने यमुना के विभिन रूपों को जाना समझा और धलानों से नीचे उतरते हुए हम पहुँच गये थे बरकोट और अब आगे यमुनोत्री से बरकोट तक यमुना की पतली ही लेकिन तेज धारा का रूप अब बदल रहा है नदी के दोनों और बस्तियां और जन जीवन दिखाई देने लगा है यमुना जैसे जैसे आगे बढ़ी जन संस्कृती के नए नए रंग सामने आने लगे बरकोट से आगे के सफर में यमुना आपको कहां कहां ले जाती है मेरी डायरी के पन्ने कुछ कह रहे है मेरी जल्दी उठने की आदत है सुबईया को जगाने में मुझे काफी मेनत करनी पड़ी सुबईया सुबईया बोलो उठो उठो सुने दोना बहुत देर होगे सोते सोते अब उठ जाओ कस्बे के बीचों बीच एक ही सलक थी जिस पर हमने दो चक्कर लगा है घूमने के बाद होटल वापस आए नाश्टा किया तयार हुए यमुना के साथ साथ हमारा यानि मैं और मेरे साथी सुबईया का सफर फिर शुरू हुआ अब यमुना के बहोँ में स्फूर्ती और तेजी थी आवाज दूर दूर तक सुनाई दे रही थी यहां नदी की प्रवृत्ती कटाओ वाली थी और ये किनारे और तल काटते काटते एक गहरी खड में बह रही थी सुबईया ऐसे खड को गोर्च कहते हैं समझें गोर्च मैं समझें नहीं देखो नदी अपनी उपरी अवस्था यानि पहाडों में बहाओ के समय काट छाट अधित करती रहती है तल और किनारों दोनों को काटती है कटाओ का कारण है बहते हुए पानी में बड़ी चटाने, कंकड, पत्थर और बर्फ तेज ढाल पर काटने की प्रक्रिया अधिक तेजी से होती है समझ रहो न? कंकड और पत्थर नदी को दोनों और से काटते हैं अरे वाह इसलिए दोनों किनारे दीवार जैसे बन जाते हैं अच्छा अच्छा यहां यमुना का तल काफी गहरा हो गया था इसकी आकरती अंग्रेजी के अक्षर यू के आकार की थी पहाडों की उप्री अवस्था में यू आकरती के घाटी अधिक बनती है हम नदी के पुल पर खड़े थे दोनों और देखा मानो नदी दो दीवारों के बीच बह रही हो पुल से पानी काफी नीचे था जो खड की गहराई को जाहिर कर रहा था पुल से धोला धार की उची पहाड़ियां भी दिखाई पड़ रही थे जो बर्फ से ठकी होई थी नदी की गती के कारण कंकर पत्थर आपस में रगड़ खाकर छोटे हो रहे थे साधारन धाल पर काटने की शक्ती और कम हो जाती है लेकिन ये का छांच नदी के तल को गहरा करती है कम उचाई वाले पहाडों में धलान कम होने की वज़े से नदी के बहाओ की गती कम होती है इसलिए घाटियों का आकार कुछ अलग होता है कुछ-कुछ अंग्रेजी के वी के आकार जैसा घाटियां उपर से चौड़ी और नीचे से सक्री होती है और तल में पानी बहता है अब यमुना के दोनों और छोटी-छोटी बस्तियां दिखाई देने लगी ढाल के अनसार घुमावदार सडकें भी नजार आने लगी भई, पहाडों में ज्यादा तर लोग ढलानों या घाटियों में रहते हैं हिमाले में ज्यादा तर बस्तियां दक्षिन पूर्वी ढलानों पर दिखाई दें उत्री पश्चमी भागों में बहुत कम पेड़ पौधे, खेती बाड़ी भी यहीं ज्यादा है शायद दक्षिन पूर्वी भागों में सूरी की क्रेणे देर तक रहती हैं बरसात भी इदी ढलानों पर अधिक होती हैं अरे वो देखो, वो सीड़ी नुमा खेत तेज धाल पर सक्रे और छोटे खेत थे साधारन धाल पर चोड़े वा बड़े आकार के अच्छा जानते हो, यहां धान मुख्य फसल है धान? यहां की लोगों का मुख्य भोजन है चावल, राजमा, अरहर अरहर, अरे वाई, यह तो मुझे भी पसंद है खेती के साथ लोग भेड़ बक्रियां भी पालते हैं अधित्तर बस्तियां पानी के स्रोत या जर्नों के आसपास दिखाई देती है पुराने मकानों में लकडी वा पत्थर का प्रयोग ज्यादा किया जाता है मकान के निचले भाग में पशूँ को रखा जाता है और उपरी भाग में खुद रहते हैं अच्छा मकानों की उचाई मैदानी भागों के घरों से कम होती है वो इसलिए क्योंकि छोटे मकान देर तक गर्म रहते हैं सर्दी में आरामदा है क्यों बिल्कुल ठीक पहारों में औरतों को अधिक काम करते देखा हमने एक बड़ी अच्छी बात देखी लड़के लड़कियां बड़ी संख्या में स्कूल जाते हैं साक्षर्ता की दर यहां मैदानी भागों से अधिक है यमुना के साथ चलते रहे हमने देखा कहीं कहीं पहाडों के बीच मैदान भी है चारों और पहाड हैं और बीच में मैदानी भाग यहां धान के खेती अच्छी थी भाई यहां गाओं के लोगों के वेश भुशा कुछ भिनने लगी हाँ? अच्छा बात बताओ यह कौन से अलागा कहलाता है? इस इलागे का नाम है जॉन सार बाबर जॉन सार बाबर? हाँ सुभईया जॉन सारी देहरा दून के पश्चिमी ढलान दून घाटी से आते हैं दून घाटी से? हाँ जॉन सार बाबर भी इसी का एक शेत्र है अच्छा यमुना के पूरवी और पड़ता है जॉन सारी लोग समाज शास्त्रियों के अध्यन का बिंदू रहे हैं हमने यहां कई गुफाएं देखी जिनमें सर्दियों में लोग रहते भी हैं कुछ गुफाएं तो बहुत आकर शक्ती मानो प्रक्रती ने खुद नकाशी की हो अब शिवालिक की पहाडियों का सिलसिला शुरू हुआ इनकी उचाई धौला धार की पहाडियों से कम है यहां बर्फ सर्दियों में कभी कभी पढ़ती है पहाडियों के बीच से यमुना नदी बहती है शिवालिक की पहाडियों में कई सुन्दर स्थान है जैसे शिमला, मसूरी, बहरदून और नैनी ताल वगएरा गर्मियों में बहुत से लोग यहां घूमने आते है शिवालिक की धलानों पर अब सेफ की खेती होने लगी है इसके परिणाम भी अच्छे हुए अखरोट के पेड़ भी लगाए गए हैं कहीं कहीं चाय के बागान है यमुना के तट से सेफ के बागों को भली भाती देख सकते हैं फिर हम यमुना नदी के साथ साथ आगे बढ़ें डाम्टा नामक गाउं के पास कलसी नदी यमुना में मिलती है कलसी नदी शिमला के पास निकलती है इसके किनारे पोंटा साहब गुर्द्वारा है कलसी नदी के मिलने से यमुना में पानी और बढ़ जाता है अब यमुना शिवाली की पहाडियों से नीचे उतरने को आतर है मैदान में पहुँचने से पहले यमुना हिमाचल प्रदेश और उत्राखंड की सीमा बनाती है हिमाले के विभिन पहाडों से होती हुई उत्राखंड राजे के गढ़वाल से बहती हुई यमुना हरियाना में पहुचती है यमुन उत्री से हरियाना की सीमा तक का यमुना का सफर लगभग 300 किलो मीटर है हरियाना में यमुना नदी पर एक बैराज बनाये गया है बैराज ताजे वाला नमक स्थान पर बनाये गया है सुबहिया फिर जुट गए जानकारी इकठा करने में उन्हें एक बुज़र्ग दिखाई दिये जाहिन ताओ जाहिन जाहिन ताओ ये बराज तो बड़ा बड़ी है हाँ जी अंग्रेजी सरकार के जमाने में बांध बनाया गया था बरसाथ में जमना नदी में बहुत बाड़ा रहे थी अच्छा गाम के गाउं बहजाया करते थी क्या गाउं के गाउं बरसात के बाद पानी की कमी हो जावे थी बाल को रोकने और खेती की सिंचाई के लिए यो बराज बनाया गया इसके पूरम में उत्तर परदेश और पच्छिम में हरियाना से और यहां एक नहर निकाली गई अच्छा फिर तो बहुत फर्क पड़ा होगा जी खेती में बहुत सुधार हुआ से किसानों की हालत में सुधार हुआ से कच्छे मकानों की जगे हैं पक्के मकान बन गे से अच्छा हाथ का काम मसीनों से होने लगा पैदावार में किई गुनाम बड़ा उत्री हुई से सच मिता हूँ आप से बाते करके तो बहुत मुझा है अमने चलता होता हूँ मुझे आगे भी जाना है जाएं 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 ताजी वाला के बेराज एक सुन्दर एवं रमनीक स्थान है यमुना नदी पर बनावटी जील है जील के पीछे लंबी चाड़ी घाटी है घाटी के बीच से बहती है यमुना दोनों ओर चाड़े पत्ते वाले पीड़ों के गहरी जंगल है यहां सैकणों किसम के पक्षी और जानवर रहते है सामने सूर्य अस्थ हो रहा था पक्षी अपनी अपनी टोलियों में चह चाहते हुए पहाडों की ओर जा रहे थे पहाडों से यहां अधिक गर्मी थी दिन में काफी तपिश थी रात होते होते जील के किनारे ठंडी ठंडी हवा चलने लगी रास्ते में धाबा दिखाई दिया सोचा स्थानी ये खाना मिले तो ठीक रहेगा हाँ बबाइ बाहत अच्छा नहीं गार्ए ठीक है तो यहीं रुखते है gotta फाल बताएं कहाने में क्या है अच्छाह और कोष्ण यहीं का हाँ कुछ यहीं का हमें तो कुछ यहीं id शाब जी, बहुत स्वाधिस्ट होगा, कुजी खा के तो विक्खो ठीक है, फिर हम यहीं बैठते हैं, क्यों सुभी है? हाँ, बिल्कुल, ठीक है मक्के दी, रोटी, नाल, मक्षनी दाल नहीं साग चलेगा अरे भई, दोड़ेगा, हम तो यही तलाश कर रहे थे धाबे पर हमने मक्का की रोटी, मक्षनी दाल, दही और साग पेट भर कर खाया बाओ जी, खाने विछ मज़ा आया ना बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आया तुसी सड़े धाबे नू हमेशा याद रखोगे बाओ जी, एक काले साड़ी और मन्नो, तुसी एक गलास गरम दूद दा पियो दूद? सची कहना है, चंगी नीद आएगी क्या कहते हैं? क्यों सभाईया, पी लिए जाए? चल खिके पीते हैं, तो ले आओ फिर दूद पीके भी देखते हैं, ले आए ये हमने ऐसा है किया, खाना खाने के बाद तहले, अब मौसम ठंडा हो गया था, हावा चल रही थी, दिन भर देखे, प्रकृती के खुबसूरत द्रिश्यों को आँखों में समाए, हम खूटल में लोटा है यमुना भाग दो अभियाब सुन रहे थे ये कारिक्रम ये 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 य